हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत, मेरे चैनल पे आप लोग का फिर से स्वागत है। आज बहुत दिनों के बाद एक वीडियो कर रहा हूँ और ये वीडियो नोकिया यूजर्स के लिए है। मैं अभी NOKIA 8.1 का डिवाइस यूज़ करता हूँ और NOKIA 8.1 में एक फ़ीचर्स आया है, नया फ़ीचर्स। पता नहीं मुझे कि सिर्फ NOKIA 8.1 फ़ोन में ये फ़ीचर्स आया है या सभी नोकिया फ़ोन्स में ये अवेलेबल है। तो आप इसमें से मैं जो भी जैसे भी करूँगा, इस फीचर्स को यूज जैसे भी करूँगा, आप अपने NOKIA 8.1 के अलावा जो भी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उसमें भी ट्राई कीजिए ऐसे ही करने को, शायद हो सकता है। तो एक खुशखबरी यह है कि NOKIA 8.1 में मैं कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन अभी पा रहा हूँ इंटरनली। इसमें कोई एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना पड़ता है। बहुत सारे यूजर्स मुझे पूछ रहे थे कि कैसे हम कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे नोकिया सेट में, कौन से एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे कॉल रिकॉर्डिंग के लिए। पर अपडेट के बाद मुझे मिल गया है कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन इंटरनली। तो मैं आपको दिखाऊंगा कॉल करके कि कैसे आप कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। पर कॉल के कॉल करने के टाइम मेरा वॉइस जो है वो नहीं आएगा, इसलिए आप देखेंगे कॉल के कॉल करने के बाद जो यहाँ पे पेज आएगा डिस्प्ले में जो दिखाई देगा, नीचे एक रिकॉर्ड का ऑप्शन होगा, उस रिकॉर्ड को आप क्लिक करेंगे। कॉल जिसको आप करेंगे, कॉल रिसीव करने के बाद वो, वो जो रिकॉर्ड का ऑप्शन है, आइकन है, वो वाइट कलर का हो जाएगा। वाइट कलर का होने के बाद आप उसको क्लिक करेंगे तो कॉल रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। तो मैं आपको अभी एग्जांपल की तरह एक दिखा देता हूँ कि कैसे आप कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे। तो अभी मैं एक डायल करूँगा नंबर, उस नंबर के नीचे आपको देखना है कि कॉल रिकॉर्ड का जो है आइकन वो आ रहा है। तो ये है कॉल रिकॉर्ड का जो आइकन था वो नीचे आ रहा था। जिसको भी आप कॉल करना चाहते हो, रिसीव कॉल रिसीव होने के बाद वो जो कॉल का आइकन है, का रिकॉर्ड का आइकन है, वो वाइट कलर का हो जाएगा। फिर आप उसको क्लिक करके कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये है आज का सबसे खुशखबरी, अच्छा खुशखबरी नोकिया यूजर्स के लिए। आप यूज करिए। मैं तो NOKIA 8.1 ही यूज़ कर रहा हूँ।